Welcome everyone, welcome to Millennium Education. कैसे हैं आप सब? आज के क्लास में ज्योग्राफी के एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक karst landforms के ऊपर में हम लोग डिस्कशन करेंगे। इस पीडीएफ में मैंने एक खूबसूरत नोट्स आप लोगों के लिए बनाया है। इसमें आप लोगों को जो karst landforms के फीचर्स होते हैं और डिफरेंट पार्ट हैं वो सारे पार्ट इसमें एडेड हैं। इसके अलावा आपको karst landforms इंडिया में कहाँ पाए जाते हैं, जिस पर WBCS में क्वेश्चन भी आ चुका है, तो वो भी डिस्कस किया जाएगा। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं हमारे इस video को। तो आप इसे अच्छे से जानने के लिए इस video को अंत तक देखें और हमारे चैनल को अगर पसंद आए तो आप सब्सक्राइब करें। Karst landforms, so karst landforms क्या चीज़ है पहले ये समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। karst जो है, it is a landscape which is underlined by limestone which has been eroded by dissolution and producing towers, fissures and sinkholes etc. यानी ये एक तरह का लैंडफॉर्म है जो मेनली लाइमस्टोन्स के वजह से, उनके डिसोल्यूशन के वजह से एक शेप लेता है, जो टावर्स की तरह और फीचर्स की तरह एक शेप ले लेता है, और वो किसी भी तरह का शेप हो सकता है जिसमें डिफरेंट टाइप्स के फीचर्स और सिंक होल्स पैदा हो जाते हैं। यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि इसका नाम कहाँ से आया। Karst is named after a province of Yugoslavia on Adriatic Sea coast where such formation are most noticeable. यानी इसका नाम जो रखा गया है ये मेनली प्रोविंस ऑफ यूगोस्लाविया से और एड्रियाटिक सी कोस्ट में जहाँ पर बहुत सारे इस तरीके के लैंडफॉर्म पाए जाते हैं उसके वजह से इसका नाम रखा गया है। ओके, karst topography के लिए मेनली karst topography जो है dissolution of soluble rocks such as limestone, dolomite and gypsum के डिसोल्यूशन से बनता है। ये जो टोपोग्राफी है, ये जो शेप्स है, ये mainly dissolution of limestone, dolomite and gypsums की वजह से बनता है। और ये इसका जो कैरेक्टरिस्टिक्स है उसमें आपको एक अंडरग्राउंड ड्रेनेज सिस्टम्स देखने को मिलेगा जिसमें सिंक होल्स, केव्स और इसके अलावा डिफरेंट फीचर्स देखने को मिलेंगे। तो इसके लिए एक कंडीशन है जिसे समझना हमें बहुत ज़रूरी है। तो पहले हम लोग देखेंगे condition essential for full development of karst topography. So what is karst topography? ये हम लोगों ने समझा कि डिसोल्यूशन ऑफ लाइमस्टोन की वजह से हो रहा है। तो यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आपको याद रखना ज़रूरी है। एक, presence of soluble rocks preferably limestone at the surface of सब सरफेस लेवल, या तो सरफेस पे या फिर सब सरफेस लेवल में लाइमस्टोन का होना बहुत ही ज़रूरी है। दूसरी बात, these rocks should be dense, ये बहुत ही डेंस होने चाहिए, घनापन इसका ज़्यादा होना चाहिए और ये highly jointed and thinly bedded होना चाहिए, यानी एक दूसरे के साथ जुड़े होने चाहिए। इस तरीके के रॉक्स में हम लोगों को ये full development of karst topography देखने को मिलता है। तो हम लोगों ने बताया कि इसे कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, यानी डिफरेंट जो, अ, स्ट्रक्चर्स देखने को मिलेगा, तो हम लोग उस तरीके के डिफरेंट स्ट्रक्चर्स को देखेंगे, जिसमें फर्स्ट जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो है कावेरन का। What is cavern? So cavern is a underground cave formed by water by action of various methods in a limestone और chalk area. कावेरन जो karst landforms है, ये कावेरन के जो केव्स आप देख पा रहे हैं, ये देखिए अंडरग्राउंड एक केव है जिसका पिक्चर मैंने ऐड किया है। This is nothing but it is a underground cave. Okay, so after cavern we will see something very important. मैंने कहा कि इन लोगों में हाईली एक पार्ट है कि इन्हें हाईली आपको जॉइंटेड होना चाहिए। Highly jointed in the sense they prefer an arch और नेचुरल ब्रिज। आपस में जुड़े होने की वजह से ये एक तरीके के आर्क और नेचुरल ब्रिज भी बनाते हैं। When a part of cavern collapses, the portion which keep standing forms an arch. यानी एक कावर्न जो कुछ उसका हिस्सा अगर टूट जाता है तो वो टूट करके एक स्टैंडिंग फॉर्म बनाता है, दैट मेक्स एन आर्क। ठीक है, और नेचुरल ब्रिजेस क्या है, जो इनको कनेक्ट करता है वो नेचुरल ब्रिज है। ठीक है, तो आर्क आप लोग समझ रहे हैं, आर्क एक तरह का शेप है जो इसके कावर्न के टूटने की वजह से बनता है। What is sink hole? Sink hole is nothing but it is a sink hole is nothing but it is a funnel shaped depression having an average depth of 3 to 9 meters. So ये जो सिंक होल्स होते हैं ये एक तरह के फनल शेप्ड डिप्रेशंस हैं जो आइदर 3 टू 9 मीटर्स के हो सकते हैं। These holes are developed by enlargements of cracks found in such rocks as a result of continuous solvent actions of rain water. So ये रॉक्स जो हैं किस तरीके से बनते हैं, ये डिजोल्यूशंस और क्रैक की वजह से बन रहे हैं। ठीक है, these holes are developed by enlargements of cracks और continuous solvent action of rain water के थ्रू ये लोग बन रहे हैं। ठीक है, surface streams which sinks disappear underground through Swallow holes. ये क्या है कि अगर कोई रिवर या स्ट्रीम वहाँ से गुजर रही है तो इस तरीके के सिंक होल्स में वो क्या होती है, गायब हो जाती है। ठीक है, सो आप सिंक होल्स का एक पैटर्न यहाँ देख लीजिए कि ये एक तरह का सिंक होल है जो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। This is a sink hole, जहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि बीच में एक तरह का जो है ये एक शेप है जिसे हम लोग सिंक होल बोलते हैं। ये भी लाइमस्टोन्स की वजह से, प्रेजेंस ऑफ लाइमस्टोन की वजह से बना है। नेक्स्ट पार्ट है karst window. What is karst window? तो आप लोगों ने हॉलीवुड मूवीज़ वगैरह देखी होंगी तो उसमें आप लोग देखे होंगे कि इस तरीके का एक विंडो होता है in the river channel. This is the karst window. What is that? When a number of adjoining sink holes collapses. अगर एक तरह की सिंक होल्स, बहुत सारे सिंक होल्स जो है अचानक से वो कोलैप्स कर जाए तो वो क्या होती है, वो खुल जाती हैं, ओपन हो जाती हैं। इसी को कहते हैं हम लोग karst विंडो। और ये karst विंडो जो है यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये दिखने में किस तरीके की होती है और ये मेनली स्ट्रीम्स जहाँ पर फ्लो करती हैं उसी जगह पर हम लोग देख पाते हैं। नेक्स्ट, सिंकिंग क्रिक्स और बोगास। सो ये टर्मिनोलॉजी आपको याद रखनी है कि what is sinking creek और बोगास। क्रिक का मतलब यही होता है जब वाटर किसी जगह को जो है काट करके, जब वाटर काट करके उसके अंदर इंटर करती है तो क्रिक्स क्रिएट करती है। So what is sinking creek? Mainly water often gets lost through cracks and fissures in the bed. These are called sinking creeks. Mainly पानी जो है क्रैक्स के अंदर में दाखिल होकर के वहाँ गायब हो जाती है और लॉस्ट हो जाती है, तो वहाँ पर वो क्या करती है, उसे काट करके उसे सिंकिंग क्रिक्स क्रिएट करती है। If there if their tops are open they are called bogas. अगर उनका टॉप पोर्शन जो है ये ओपन रहता है तो इसे हम लोग बोगास कहते हैं, वरना इसे सिंकिंग क्रिक्स कहा जाता है। So what is bogas karst? यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये क्रैक है और इसका ऊपर का पोर्शन ओपन है। That's why this is a bogas, that's why this is called a bogas. अगर ये ओपन नहीं होता तो ये क्रैक्स के अंदर वाटर ऑब्वियसली इसके अंदर फ्लो करती, तो इसे सिंकिंग क्रिक्स कहते हैं। Okay, I think you are getting my point. Last but not the least, the main point कि karst landforms में जो मैक्सिमम पोर्शंस जो देखने को मिलते हैं, what is that is stalactite and stalagmite. What is stalactite and stalagmite? The water containing limestones in solution seeps through the roof in the form of a continuous chain of drops. कि पानी जो है वो रूफ के ऊपर से कंटिन्यूअस चेन ऑफ ड्रॉप्स के थ्रू पार पास होते रहती है। A portion of the roofs Hangs on the roof on the evaporation on evaporation of water and a small deposit of limestone is left behind, contributing to a formation of stalactite. होता यह है कि जब पानी वहाँ से रूफ से पास होती रहती है तो कंटिन्यूसली पास होने की वजह से क्या होती है, वहाँ पर आपको एक तरीके की फॉर्मेशन देखने को मिलती है जो ऊपर के तरफ से इस तरीके से जो है देखने को आपको मिलेगी ऑन दी रूफ, ठीक है। तो ये जो ऊपर की तरफ फॉर्मेशन होता है इन्हें हम लोग कहते हैं स्टैलेक्टाइट, ठीक है। Growing downwards from the roof, mainly ऊपर के ऊपर से नीचे की तरफ ये ग्रो होती है, ठीक है। तो ये कहलाती है, इसे हम लोग स्टैलेक्टाइट कहते हैं, okay. The remaining portion drops falls to the floor, जो पानी है उसका दूसरा पोर्शन जो है कुछ पोर्शन नीचे गिर जाता है, ठीक है। They also evaporates leaving behind small deposits of limestone, aiding formation of stalagmite, ठीक है, और that is thicker, flatter and rising upwards from the floor. ये जस्ट इसकी अपोजिट है स्टैलागमाइट। होता यह है कि अगर ऊपर के पोर्शन से ये जो पोर्शंस है देख रहे थे इसे स्टैलेक्टाइट कहते हैं, और ये पोर्शंस जो नीचे आपको देखने को मिलेगी ये लाइमस्टोन के इवेपोरेशन से बनी है, ये कहलाती है स्टैलागमाइट। सो आपको फॉर्मेशंस ऑब्वियसली आप देख पा रहे हैं, ये रियल पिक्चर है, ये एक तरीके की ज्योग्राफिकल पैटर्न में आप देख पा रहे हैं, ये रियल पिक्चर है। So this is stalactite, this is stalagmite. India में कहाँ कहाँ ये पाया जाता है वो भी हम लोग देखेंगे, और इसका मेन रीजन क्या है, this is the main reason that this is the action of surface water and ground water in the chemical weathering of chemical erosion of soluble carbonate rocks like magnesium and carbonates, dolomites like limestone, they create these kinds of pattern. So ये आपको याद रखना है और इसे ही karst topography कहा जाता है। WBCS में लास्ट ईयर ये एक क्वेश्चन आया था, तो इसलिए यहाँ आपको जानना जरूरी है कि इंडिया में ये तरह का पैटर्न कहाँ पाया जाता है। इंडिया में ये जो karst landforms है वो विंध्यन रेंज में आपको मेनली देखने को मिलेंगे, ठीक है। विंध्यन रेंज में मेनली विंध्यन जो आपका वहाँ का रॉक स्ट्रक्चर है, विंध्यन रॉक सिस्टम, उसमें आपको लाइमस्टोन्स पाए जाते हैं। इस वजह से विंध्यन रीजन में आपको मेनली साउथ वेस्टर्न बिहार में आपको देखने को मिलेगा karst landform. इसके अलावा हिमालयाज में भी parts of Jammu and Kashmir, Robert cave, Sahastradhara and eastern Himalayas में आपको नियर देहरादून आपको ये फॉर्म देखने को मिलेगा। इसके अलावा पंचमारी इन मध्य प्रदेश, जो कि आपको सतपुड़ा और विंध्या रेंज का पार्ट है पंचमारी, ठीक है। सो पंचमारी इन मध्य प्रदेश, सो इसमें भी आपको ये देखने को मिलेगा। इसके अलावा surrounding coast of Visakhapatnam and Bastar in Chhattisgarh, ये बस्तर डिस्ट्रिक्ट जो है फेमस है, बस्तर डिस्ट्रिक्ट और विशाखापट्टनम के कोस्ट में ये आपको देखने को मिलती है। अब रही क्वेश्चन WBCS की। WBCS में ये क्वेश्चन आया था karst landform कहाँ पाया जाता है। सो वेस्ट बंगाल में एक जगह है बुगजा जैंतिया। सो बुगजा जैंतिया जो हिल है वो अलीपुर द्वार में है। वहाँ पर, यहाँ पर सबसे ज़्यादा मैक्सिमम रेनफॉल भी होता है। तो आपने अभी मैंने आपको क्लियर किया कि इसमें जो है रेनफॉल का भी कंट्रीब्यूशन है, क्योंकि कंटिन्यूअस वाटर जो पास होता है उसके वजह से लाइमस्टोन्स जो है एवोपरेट होकर के इस तरीके के फॉर्मेशंस लेते हैं। तो बुगजा जैंतिया में जो कि यहाँ पर वेस्ट बंगाल में मैक्सिमम बारिश यहीं पे होती है बुगजा जैंतिया हिल में। तो जैंतिया में मेनली एक तरह का स्टैलेक्टाइट केव पाया जाता है, जहाँ पर एक केव है जिसका नाम है महाकाल केव, ठीक है। ये एक डेस्टिनेशन है जिसमें लोग एज ए पिलग्रिमेज जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पूजा भी होती है इस जगह पे। सो ये जो लैंडफॉर्म्स आप देख रहे हैं ऊपर की से थ्रू से, so this is called stalactite, और ये मेनली महाकाल केव्स इन जैंतिया अलीपुर द्वार का एक फीचर है जो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। सो आई होप कि आपको karst landforms से रिलेटेड सारी बातें इस वीडियो में क्लियर हुई होंगी और कहाँ-कहाँ पाया जाता है वो भी इसमें प्रेजेंट किया गया है। So thanks for watching this video. आपके एग्ज़ाम के लिए ये पोर्शंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है और लैंडफॉर्म्स को किस तरीके से क्या बना है वो भी आपके लिए याद रखना जरूरी है। जिस तरीके से which is stalactite and which is stalagmite, इसके अलावा बोगास karst किसको कहते हैं, सिंकिंग क्रीक्स किसको कहते हैं, karst विंडोज किसको कहते हैं, इसके अलावा सिंकिंग होल्स क्या है, ये पोर्शंस मैंने इसमें क्लियर किए और कावर्न को भी मैंने यहाँ दिखाया है। This is a underground cave. So I hope you like this video. Thanks for watching this video और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।